Hello everyone, welcome back to my channel Taasha Dunia. Thank you आप सबको जिन लोगों ने मेरा पहला वीडियो देखा और मुझे कमेंट्स भी दिए। एंड ये मेरा सेकंड वीडियो है जिसमें मैं आपको पांच टिप्स बताने वाली हूँ अगर आप प्रेग्नेंट हो। अगर आप ये सोच रहे हो कि आप क्यों मेरी बातों को फॉलो करोगे, I am not a doctor, then I have a reason to say that because this is my channel in which मैं यही बताने वाली हूँ जो मैंने खुद एक्सपीरियंस किए हैं एंड जो मैंने खुद महसूस की है, जो प्रॉब्लम्स एंड जो um, बहुत सारे वीडियोस वगैरह देख के जो मैं खुद फील की हूँ वही सब चीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ। तो इसलिए शायद ये आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो, इसलिए मैं ये वीडियोस बना रही हूँ। तो आज मैं आपको फाइव टिप्स बताने वाली हूँ जो आपको बहुत ज़रूरी है करना और वो आपको एक्सेप्ट करना ज़रूरी है अगर आप प्रेग्नेंट हो। तो सबसे पहला और इम्पॉर्टेंट और ज़रूरी टिप्स ये है कि you should do exercise daily. Exercise daily मतलब आपको डे वन से लेके लास्ट डे तक भी एक्सरसाइज करना चाहिए, क्योंकि प्रेगनेंसी एक डिजीज़ नहीं है। यूजुअली हम लोग को बहुत ज़्यादा टायर्डनेस फील होता है, कुछ काम नहीं कर पाते, वैसा कुछ नहीं है। आप काम कर सकते हो but you have to be little slow, slowly काम कर सकते हो। और सबसे ज़रूरी ये है कि अगर आप एक्सरसाइज पहले से कर रहे हो, आपको अगर पहले से आप फिटनेस फ्रीक हो, एक्सरसाइज कर रहे हो तो कुछ प्रॉब्लम नहीं, आप वही एक्सरसाइज कंटिन्यू कर सकते हो। लेकिन there are a few exercise you should not do with very fast, like कि जैसे स्क्वाट्स वगैरह करते हो, बहुत फास्ट आपको नहीं करना चाहिए, आप स्लोली कर सकते हो, क्योंकि सेकेंड ट्राइमेस्टर के बाद थोड़ा डिफ़िकल्टी हो जाता है क्योंकि बेबी का वेट बढ़ जाता है, तो आपको उस समय ज़्यादा जंपिंग वगैरह करने से ठीक नहीं है। सो अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हो प्लीज़ कंटिन्यू दैट. अगर आप एक्सरसाइज नहीं भी कर रहे हो, सबसे बेस्ट एक्सरसाइज जो है वो है वॉकिंग। सो आप वॉक कर सकते हो regularly, at least thirty minutes a day आपको वॉक करना चाहिए। यूजुअली औरतें क्या सोचती हैं, हम तो घर में काम करते हैं, ऐसे ही इधर उधर जाते रहते तो वॉकिंग हो जाता है। नहीं नहीं, वो वॉकिंग नहीं है। आप स्ट्रेस के साथ वो वॉकिंग करते हो, जैसे कि मुझे बर्तन को यहाँ से वहाँ लेना है, खाना बनाना है, फिर ये कपड़े को वहाँ लेके सुखाना है, तो ये सब आप टेंशन के साथ करते हो, तो ये वॉकिंग पे नहीं जाएगा। आपको थर्टी मिनट टाइम निकाल के डेली वॉक करना है। So that's a very first thing you should do if you are pregnant. और जो सेकंड चीज़ है वो ये है, uh, जो मैं अपने फर्स्ट वीडियो में भी आपको बताई हूँ, वो है ईट ए बैलेंस डाइट। आपको अपने डाइट के ऊपर बिल्कुल ध्यान देना चाहिए। आपका जो फर्स्ट ट्राइमेस्टर होता है उस समय में आपको दो मेडिसिन डॉक्टर देते हैं। वो एक मेडिसिन ये होता है फॉलिक एसिड, दूसरा होता है आयरन। सो ये दोनों आपको खाना रहता है। बाद में वो चेंज हो जाता है, तीन महीने के बाद आपको कैल्शियम देते हैं। तो क्यों देते हैं? क्योंकि आपकी बॉडी में ब्रेस्ट फीडिंग के लिए कैल्शियम ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपका बॉडी छः महीने से पहले कैल्शियम खाने से ही आपका प्रॉपर ब्रेस्ट मिल्क निकल सकता है, तो इसीलिए ही आपको कैल्शियम दिया जाता है। तो यहाँ पे मैं डाइट के ऊपर क्यों फोकस कर रही हूँ, क्योंकि अगर इवन आप प्रेग्नेंट होना चाहते हो तो उससे छः महीना पहले ही अपना डाइट ठीक कर लेना चाहिए, अगर आपको कुछ ट्रबल्स है। वरना आप अपनी डाइट में एवरी डे, आप प्रेग्नेंट हो तो एवरी डे आपको whole grain, cereal, fruits, vegetables, iron calcium rich खाना ज़रूरी है इंक्लूड करना। और फ्रूट्स कहाँ से चूज़ करें, जैसे कि आप लोग बाहर जाते हो, मॉल वगैरह से फ्रूट्स वगैरह जो लाते हो, कभी-कभी क्या होता है ना वो फ्रेश नहीं होता है, वो लोग उसको फ्रिज में रख के फ्रेश करके आपको दे देते हैं। लेकिन हमेशा जो स्ट्रीट वेंडर्स है वहाँ से लेके आओगे खाना, वहाँ से फ्रूट्स लाओगे तो दैट इज़ द बेस्ट, वो फ्रेश भी रहता है और वो अच्छा भी रहता है। सो हमेशा वहीं से लेके आना ज़रूरी है। और कुछ भी हो जाए अपना खाना, अपना diet, you should follow a time table, मतलब इस टाइम में ये खाऊंगी, उस टाइम में वो खाऊंगी। और आप अपना टाइम टेबल, फूड चार्ट बना सकते हो, जिस हिसाब से आप रोज़ अपने खाने का इंटेक उस हिसाब से ले सकते हो, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और the next one that is your the third one, the third tips, the third tip is that you have to stay hydrated. आपको रोज़ अच्छे से इनफ पानी पीना चाहिए। जैसे कि हम लोग को पता है आठ से छः ग्लास पानी हर रोज़ पीना चाहिए, लेकिन जो मैं खुद महसूस की हूँ आठ से छः ग्लास पानी में कुछ नहीं होता है। आप जितना ज़्यादा पानी ले सकते हो, मतलब आपको कैसे पता चलेगा कि आपको ज़्यादा पानी लेना चाहिए? अगर आप थर्स्टी फील नहीं करते हो, सपोज मुझे थर्स्टी फील होता है, मतलब प्यास लगता है, इसका मतलब मेरी बॉडी में वाटर इनटेक कम है। अगर आपको प्यास नहीं लग रहा है तो आपके बॉडी में वाटर इनटेक कम नहीं है, ये ट्रिक है, आपको पता चलेगा। तो इससे वजह से आप क्या करोगे, रोज़ आपको ज़्यादा पानी पीना चाहिए। लेकिन क्या होता है ना, ज़्यादा पानी पीने से वॉमिटिंग भी आता है, और प्रेगनेंसी के टाइम में तो वॉमिटिंग बहुत जन को होता है, मुझे भी हो रहा था बहुत वॉमिटिंग, एंड फॉर दैट मैं मेडिसिन भी ले रही थी। सो वॉमिटिंग को चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हो, पानी में कुछ डाल के ले सकते हो, जैसे आप मिश्री का पानी ले सकते हो या फिर कुछ फ्लेवर्स डाल सकते हो, मतलब बॉडी को वाटर जाना चाहिए तो आप उसमें फ्लेवर डाल के लो, कुछ भी करके लो, लेकिन बॉडी में इनफ वाटर जाना चाहिए। So you should focus on that. और एक चीज़ क्या है, मॉर्निंग सिकनेस रहता है, सुबह सुबह बहुत ज़्यादा टायर्ड फील होते हो और मतलब नोज़िया होता है, तो ये सबको चेक करने के लिए आप क्या कर सकते हो, जिंजर, अदरक, आप अदरक भी पानी में ले सकते हो, मतलब उसको उबाल के थोड़ा ल्यूकवार्म वाटर में उसको करके आप उसको भी ले सकते हो, जिसके वजह से it will check your nausea and that सुबह सुबह जो रहता है सो वो सिकनेस, थोड़ा मॉर्निंग सिकनेस उसमें चेक होता है। सो एवरी डे आपको अदरक अपने पानी में या फिर खाने में कुछ भी करके अदरक भी लेना चाहिए। सो, कुछ भी हो जाए हमेशा अपने पास एक पानी का बॉटल रखना चाहिए और always always you should carry that, क्योंकि अभी कहीं पे प्यास लगता है, आप कहीं से इधर उधर से पानी ले भी नहीं सकते, तो पास में हमेशा एक बॉटल का पानी रहना चाहिए, कभी भी कुछ ज़रूरत हो तो वो आपके काम में आ सकता है।
और जो फोर्थ टिप है वो ये है, कुछ औरतों को हैबिट है to smoke and to drink. अगर ये हैबिट्स आपके पास है तो प्लीज़ ये सब मत कीजिए। अगर आप मतलब ऐसे ही पार्टी वार्टी में लेते हो तो भी लेना नहीं चाहिए। अगर आप प्रेग्नेंट हो, आप कंसीव करते हो, उसके बाद से कुछ भी हो जाए आपको स्मोकिंग और ड्रिंक्स नहीं करना चाहिए, क्योंकि इवन मेडिकल साइंस भी नहीं बता सकता अगर ये स्मोकिंग और ड्रिंक्स कितना ज़्यादा इफ़ेक्ट डाल सकता है, ये तो मेडिकल साइंस भी नहीं बता सकता। जिसके वजह से आपको, आपकी मॉम हो तो आपको अपनी बेबी की care from the day of conceive से लेना चाहिए। तो कभी भी कुछ भी हो जाए ऐसा कुछ टॉक्सिक आइटम्स आपको कंज्यूम नहीं करना है जो आपकी बेबी के ऊपर बैड इम्पैक्ट ला सकता है। सो, हाँ, आप उसको अगर हैबिट को चेंज करना चाहते हो तो च्युइंगम वगैरह ले सकते हो एंड you can कुछ भी वीडियोस वगैरह देख सकते हो, जैसे कि अपना टाइम वहाँ पे मैनेज हो जाए। खुद को रोकना है, कुछ भी करके रोकना है और कैसे भी करके स्मोकिंग और ड्रिंक्स नहीं करना चाहिए। और अभी द लास्ट टिप, जो फिफ्थ वाला टिप है, तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो क्या है ये है, you should take care of yourself. Yes, ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। आपको खुद का केयर करना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। वो क्या है, खुद को स्ट्रेस फ्री रखना है, खुद को हैप्पी रखना है। जब एक लड़की प्रेग्नेंट होती है तो उसके घर वाले भी बहुत खुश होते हैं, ये नहीं कि सिर्फ वो और उसके हस्बैंड खुश होते हैं, everyone in the family gets happiness. लेकिन क्या होता है, लड़कियों को मूड स्विंग्स होते रहता है, लड़कियों को बहुत सारे छोटी छोटी चीज़ों में वो इरिटेटेड हो जाते हैं जब वो प्रेग्नेंट रहते हैं। मैं भी होती थी। सो इसलिए आप लोग कभी भी कुछ भी हो जाए खुद को स्ट्रेस फ्री रखना है। और स्ट्रेस फ्री कैसे रखोगे, जब भी गुस्सा आ जाए, कुछ आ जाए, पानी पी लेना है, वरना अपने बेबी के साथ बात करना है। ये क्या होता है, यूजुअली अगर आप प्रेग्नेंट हो तो आप हमेशा अपने पेट पर ऐसे ऐसे करते रहना, तो उसमें क्या होता है ना, बेबी को भी अच्छा लगता है। मतलब you have to do like this, if this is your belly, आपको ऐसे ऐसे करना चाहिए, तो बेबी को भी अच्छा लगता है ऐसे ऐसे करने से। तो उससे क्या होता है, आप उससे बात करना, अगर स्ट्रेस फ्री करते हो तो अच्छी बात करना, ऐसे नहीं कि कुछ भी उल्टा पुल्टा मन में आए तो बोल देना। तो अच्छी अच्छी बातें उसके साथ करना है और ख़ुद को हैप्पी रखना है, क्योंकि आप जितने हैप्पी रहोगे आपका बेबी भी उतना अच्छा हैप्पी रहेगा और एक हेल्दी बेबी भी आ सकता है। तो इसलिए प्रेगनेंसी में ये पांचों चीज़ को हमेशा फॉलो करना। और जो सबसे लास्ट वाला सबसे इम्पॉर्टेंट वो ये है, आपको हैप्पी रहना है। You should be very happy so that आपकी बेबी भी बहुत खुश होगा। So with this my video is end and आप सबको thank you for watching my video and please keep sharing, please keep commenting. अगर आपको और भी कुछ जानना है प्रेगनेंसी के रिलेटेड तो आप मुझे बोल सकते हो, you can comment me and I will do my next video on that. Thank you all of you.